हे गाइस, इस वीडियो में हम बात करेंगे UPSC employees state insurance corporation में नर्सिंग ऑफिसर की भर्ती जारी किया गया है। इसमें 1930 के पदों पर वैकेंसी पोस्ट एक्टिवेट की गई हैं। ऑल स्टेट के लोग इसमें फॉर्म फिल कर सकते हैं। ऑनलाइन के माध्यम से आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। आपको फॉर्म यूपीएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करके फॉर्म को फिल करना है। सबसे पहले गाइस इसमें ओटीआर रजिस्ट्रेशन करना होता है। ओटीआर मतलब वन टाइम रजिस्ट्रेशन होता है। जो भी कैंडिडेट वन टाइम रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं वो लॉगिन करके अपने फॉर्म को फिल करेंगे। तो आगे हम ये सारा प्रोसेस आपको बताएंगे। पहले इस भर्ती के बारे में हम जान लेते हैं। तो ये फॉर्म 7 मार्च 2024 से आवेदन होना स्टार्ट हुआ है। इसकी लास्ट डेट 27 मार्च 2024 है और 28 मार्च से 3 अप्रैल 2024 तक इसमें कोई भी डिटेल्स गलत होता है तो आप करेक्शन कर सकते हैं। एग्जाम की जो डेट है 7 जुलाई 2024 है। इसमें एज 27 मार्च 2024 से लिया जाएगा। 18 से 30 वर्ष के लोग इसमें आवेदन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लोग पच्चीस रुपीज़ पेमेंट करेंगे। एससी, एसटी और पीएच कैंडिडेट और महिला किसी भी कैटेगरी से आती हैं उनको कोई एप्लीकेशन चार्ज पेमेंट नहीं करनी है। जो कैंडिडेट फ़ी पेमेंट करेंगे वो ऑनलाइन के माध्यम से पेमेंट करेंगे। इसमें किस कैटेगरी में कितना कितना number of vacancy post activate की गई है वो यहाँ पे आपको डिटेल्स मिल जाएगा। फॉर्म फिल करने के लिए आपके पास बीएससी ऑनर नर्सिंग की कोर्स होनी चाहिए किसी भी इंस्टीट्यूट के द्वारा, या तो आपके पास बीएससी नर्सिंग की कोर्स होनी चाहिए किसी भी इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी के द्वारा, या तो आपके पास पोस्ट बेसिस नर्सिंग की कोर्स होनी चाहिए। इसके साथ आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए जिस स्टेट का आप फॉर्म फिल कर रहे हैं, स्टेट नर्सिंग काउंसिलिंग में आपकी रजिस्ट्रेशन होनी चाहिए। अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो आपके पास डिप्लोमा जीएनएम की कोर्स होनी चाहिए, यानी कि जनरल नर्सिंग मिडवाइफरी की कोर्स होनी चाहिए रिकॉग्नाइज बोर्ड ऑफ काउंसलिंग के द्वारा, और आपकी रजिस्ट्रेशन नर्सिंग काउंसलिंग स्टेट में होनी चाहिए। इसके साथ एक साल की एक्सपीरियंस होनी चाहिए जो कि 50 बेडेड की आपको एक्सपीरियंस होनी चाहिए, यानी कि 50 बेड का एक्सपीरियंस होना चाहिए। एग्जाम पैटर्न आपको यहाँ पे मेंशन की गई है। फॉर्म कैसे आवेदन किया जाएगा इसके बारे में हम यहाँ पे प्रोसेस देखते हैं। तो सबसे पहले आप यूपीएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पे आएंगे। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है न्यू रजिस्ट्रेशन का, आपको इस पर क्लिक करना है। यदि आप ओटीआर रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं तब ये प्रोसेस करेंगे। तो हम यहाँ पे शुरू से ही आपको सारा प्रोसेस बता दे रहे हैं। जो भी कैंडिडेट ओटीआर रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं वो जैसे न्यू रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ऐसा ऑप्शन आएगा। यहाँ पे अपने दसवीं की जो डिटेल्स है वो मेंशन करेंगे, जैसे आपका नाम टेंथ में जिस प्रकार से लिखा रहेगा वो लिखना है, मिस्टर मिसेस ये सब कुछ आपको यूज़ नहीं करनी है। इसके बाद आपका नाम दोबारा से वेरीफाई करना है और इसके बाद आपका नाम कभी भी चेंज हुआ है तो यहाँ पे आप येस करेंगे और जो नाम चेंज हुआ है वो यहाँ पे आप मेंशन करेंगे। नाम यदि चेंज नहीं हुआ है तो इसमें आप नो को रहने दीजिए, ये ऑप्शन हाइड रहेगा। आपको अपने जेंडर को सिलेक्ट करना है, वही जेंडर दोबारा से वेरीफाई करना है। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ आपको मेंशन करनी है और डेट ऑफ बर्थ को वेरीफाई करनी है। पिता का नाम लिखना है और वही नाम दोबारा से वेरीफाई करना है। इसके बाद माता का नाम लिखना है, वही नाम दोबारा से वेरीफाई करना है।
इसके बाद आप नीचे करेंगे, अपने मैरिटल स्टेटस को आप सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद मोबाइल नंबर लिखेंगे। एक्स्ट्रा कोई भी मोबाइल नंबर होती है तो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। इसके बाद ईमेल आईडी लिखेंगे और एक्स्ट्रा कोई मेल आईडी होती है तो यहाँ पे आप मेंशन कर सकते हैं, नहीं तो आप खाली छोड़ सकते हैं। इसके बाद दसवीं की जो बोर्ड का रोल नंबर है वो आप यहाँ पे मेंशन करेंगे। आपको यहाँ पे एक क्वेश्चन, आपको यहाँ पे दो क्वेश्चन सेलेक्ट करनी है। अगर आप अपना पासवर्ड कभी भी भूल जाते हैं तो इस क्वेश्चन और आंसर के जरिए अपने पासवर्ड को दोबारा से प्राप्त कर सकते हैं। तो जो भी क्वेश्चन आप सेलेक्ट करेंगे उसका आंसर यहाँ पे आप लिखेंगे और यहाँ पे सेकेंड क्वेश्चन सेलेक्ट करेंगे और उसका आंसर लिखेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको सिक्योरिटी या कैप्चा कोड मिलेगा, आपको इसमें लिख के सबमिट कर लेनी है। जैसे आप सबमिट करते हैं तो आपकी जो रजिस्ट्रेशन है वो हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे ऑलरेडी रजिस्टर्ड का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आपको अपने मोबाइल नंबर और मेल आईडी को वेरीफाई करना होता है ओटीपी के द्वारा। तो आपके मोबाइल नंबर और मेल आईडी पर ओटीपी जाएगा। ओटीपी आप जैसे ही सत्यापित करेंगे आगे का प्रोसेस स्टार्ट होगा वेरिफिकेशन का। वेरिफिकेशन में आप जो भी डिटेल्स अपना फिल किए रहेंगे वो सारे ऑप्शंस को वेरीफाई करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट आगे का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप डैशबोर्ड पे आ जाएंगे और अपने डिटेल्स को, अपने नोटिफिकेशन को एक्टिव कर लेंगे। तो फिलहाल हमने रजिस्ट्रेशन कर चुका है, इसमें आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो इस पर मैंने एक अलग से प्रॉपर प्रोसेस बताया है कि कैसे आप ओटीआर रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट करेंगे। सो हम यहाँ पे लॉगिन करने का जो प्रोसेस है वो देखेंगे। अब जो भी कैंडिडेट लॉगिन करना चाहते हैं या जो भी कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन करने के बाद लॉगिन करेंगे तो वो कैसे करेंगे। यहाँ पे आपको ऊपर तीन मोड मिल जाएगा, इन तीनों में से किसी भी ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे जो भी कैंडिडेट अभी तुरंत रजिस्ट्रेशन किए रहेंगे तो उनको ओटीआर आईडी नंबर नहीं मिलता है, तो यहाँ पे उनके पास दो ऑप्शन बचता है, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर। तो इन दोनों में से कोई भी ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, जो ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे वो यहाँ पे ऑप्शन को मेंशन करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है गेट ओटीपी का, आपको इस पर क्लिक करनी है। जैसे आप क्लिक करते हैं तो जो ऑप्शन आप सिलेक्ट किए रहेंगे उस ऑप्शन पे आपको एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी आपको लिख के वेरीफाई करनी है। इसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा मिलता है, इस बॉक्स में लिखनी है। इसके बाद यहाँ लॉगिन का बटन मिल जाता है, आपको इस पर क्लिक करनी है। अब जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो कुछ ऐसा आपके सामने डैशबोर्ड शो होता है। आप अपने डिटेल्स में अगर चेंज करना चाहते हैं, यहाँ बगल में आपको ऑप्शन मिलता है अपडेट या एडिट प्रोफाइल, आपको इस पर क्लिक करके अपने डिटेल्स को चेक कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। अपने प्रोफाइल को यहाँ से चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। एप्लीकेशन जितना भी आपने फिल किया है वो हिस्ट्री यहाँ से देख सकते हैं और इसके बाद अपने एप्लीकेशन के स्टेटस को यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ से आप लेटेस्ट नोटिफिकेशन को चेक कर सकते हैं कि कौन सी प्रेजेंट टाइम में वैकेंसी एक्टिवेट की गई है। तो फिलहाल हम यहाँ लेटेस्ट नोटिफिकेशन के ऑप्शन पे ही क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमारे सामने जो भी वैकेंसी है वो दिखाया जाएगा। हम यहाँ नर्सिंग ऑफिसर के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं। नीचे कोई और भी वैकेंसी यहाँ पे शो रही है तो फिलहाल हम इसे नहीं फिल करेंगे। इस फॉर्म के डिटेल्स यहाँ पे आपको दिखाया जाता है। इसके बाद यहाँ पे ऑप्शन मिलता है अपडेट या एडिट ओटीआर रजिस्ट्रेशन, आपको इस पर क्लिक करके अपने ओटीआर रजिस्ट्रेशन को एडिट करके फॉर्म फिल कर सकते हैं।
अगर आप एडिट नहीं करना चाहते तो डायरेक्ट आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलता है click here part one fill, आपको जस्ट इस पर क्लिक करनी है। अब जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने इंस्ट्रक्शन मिलती है, ये सारी डिटेल्स आपको पढ़नी है। इसके बाद आपको बिल्कुल नीचे करनी है। पढ़ ली है तो आपको यहाँ येस करना है, नहीं पढ़े तो आप नो के ऑप्शन पे क्लिक करके इसे रीड आउट करेंगे। अब इसके बाद जैसे आप येस के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपकी जो डाटा है यहाँ पे ऑटोमेटिक ऐड हो जाती है। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है कि आपने जितने भी ओटीआर में रजिस्ट्रेशन करते समय डिटेल्स मेंशन किया है वही सारी डाटा यहाँ पे ऐड हुई है। किसी भी ऑप्शन को अगर चेंज करनी होगी तो आपको ओटीआर में चेंज करना पड़ेगा। जब वहाँ पे आप चेंज करेंगे तब आपकी डाटा यहाँ पे चेंज होगी। इसमें कुछ ऑप्शन आपको सिलेक्ट भी करनी है, जैसे मैरिटल स्टेटस आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपकी कम्युनिटी क्या है वो कम्युनिटी यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे कास्ट की डिटेल्स को भी मेंशन करनी है। जो कैंडिडेट जनरल कैटेगरी में आते हैं उनको कास्ट की डिटेल्स को मेंशन नहीं करनी पड़ेगी। फॉर एग्जांपल जैसे आप सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे कास्ट ऑप्शन शो नहीं होगा। कास्ट ऑप्शन में जो भी डिटेल्स आप मेंशन करेंगे सबसे पहले सर्टिफिकेट का नंबर लिखेंगे। इसके बाद अपने डेजिग्नेशन को सिलेक्ट करेंगे किसके द्वारा बनाया गया है। इसके बाद ऑथोराइज यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे कि आपकी ये किस स्टेट से बनी हुई है। इसके बाद डेट को मेंशन करेंगे और इसके बाद अपना शैक्षिक योग्यता सेलेक्ट करेंगे कि आपके पास कौन सी क्वालिफिकेशन है। इसके बाद एसेंशियल क्वालिफिकेशन ऑलरेडी सेलेक्ट रहेगा। वन ईयर की एक्सपीरियंस इसमें मांगी गई है। अगर आपके पास बीएससी की कोर्स होगी तो यहाँ पे ये सारे ऑप्शंस को नहीं देनी पड़ेगी। इसके बाद आप नीचे करेंगे, यहाँ पे आपको अपने कंप्लीट एड्रेस को भी फिल करनी है। इसमें स्टेट और अपना पिन कोड और अपना डिस्ट्रिक्ट सारा डिटेल्स आपको इसमें फिल करनी है। सारे ऑप्शन को लिखने के बाद यहाँ पे ऑप्शन मिलता है कंटिन्यू, आगे बढ़े, आपको इस पर क्लिक करनी है। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन आपके सामने ओपन हो जाती है क्लेमिंग एज रिलैक्सेशन। आपको एज में छूट चाहिए तो आप यहाँ पे येस कर सकते हैं, नहीं चाहिए तो इसमें आप नो को सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आप आगे का ऑप्शन को क्लिक करेंगे। इसके बाद कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा, यहाँ पे आपको एक आईडी प्रूफ को सिलेक्ट करनी है। आपके पास जो भी आईडी प्रूफ देना चाहते हैं उससे सिलेक्ट करेंगे। उस आईडी प्रूफ की सीरियल नंबर यहाँ पे लिखेंगे और वही सीरियल नंबर दोबारा से यहाँ पे आप लिखेंगे और उस आईडी प्रूफ को अपलोड करेंगे। ये फाइल पीडीएफ फॉर्मेट में मांगी गई है। अपलोड करने के लिए जस्ट यहाँ आपको चूज फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ से आप अपने पीडीएफ को डाउनलोड करके चेक कर सकते हैं कि किस प्रकार से आपकी पीडीएफ होनी चाहिए। अपने डिटेल्स को लिखने के बाद जैसे आप पीडीएफ फाइल अपलोड करते हैं यहाँ पे आपको सक्सेसफुल का ऑप्शन मिल जाता है, यानी कि अपलोड हो चुकी है। अब यहाँ आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर लेनी है। क्लिक करने के बाद आपकी प्रीवियस कुछ इस प्रकार से दिखाया जाता है। जो भी आपने डिटेल्स को फिल किया है वो सारे ऑप्शंस यहाँ पे शो होंगी। आपको बिल्कुल नीचे करना है, किसी भी ऑप्शंस को आप चेंज करना चाहते हैं, सुधार करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके आप चेंज कर सकते हैं। सारे ऑप्शंस यदि सही होते हैं तो आपको यहाँ पे कैप्चा कोड मिल जाता है। आपको जस्ट इस बॉक्स में लिखनी है और यहाँ पे आपको दो बटन मिलता है, आप I agree के ऑप्शन को क्लिक करेंगे और इसके बाद ओके के ऑप्शन को क्लिक करेंगे। अब जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपकी जो फर्स्ट रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाती है। फर्स्ट रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद कुछ इस प्रकार से आपको ऑप्शंस मिलता है जिसमें आपकी रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे दिखाया जाता है और यहाँ पे आपके डिटेल्स दिखाए जाते हैं। इस पेज को प्रिंट करने के लिए यहाँ पे क्लिक करके प्रिंट कर सकते हैं। यहाँ आपको आगे का प्रोसेस स्टार्ट करने के लिए upload photograph and signature image के ऑप्शन को क्लिक करनी है।
जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ ऐसा ऑप्शन आता है, फोटो और सिग्नेचर जेपीजी फॉर्मेट में मांगी गई हैं। यहाँ से आप रीसाइज कर सकते हैं। ये जो ब्लिंक हो रहा है, फोटो और सिग्नेचर साइज में मैच नहीं हो रही तो आप उसे चेंज ही कर सकते हैं। यहाँ आपको चूज फाइल के ऑप्शन को क्लिक करके अपने फोटो और सिग्नेचर को अपलोड करेंगे। डायमेंशन और फोटो की जो प्रीवियस है किस प्रकार से होनी चाहिए यहाँ पे शो हो रही हैं। फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के बाद आपको अपलोड इमेज के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके जो फोटो और सिग्नेचर है प्रॉपर यहाँ पे ऐड हो जाएगा। आप इसे दोबारा से अगर अपलोड करना चाहते हैं तो अपलोड भी कर सकते हैं। फोटो और सिग्नेचर किस प्रकार से एडिट और रीसाइज किया जाएगा इस पर मैंने एक अलग से प्रोसेस दिखाया है, जिनको देखना होगा नीचे डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो करके आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको सेकेंड रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट करनी है। यहाँ आप सेंटर सिलेक्शन ऑप्शन को क्लिक करते हैं। इसके बाद एग्जामिनेशन सेंटर आपको सेलेक्ट करना है। अपने हिसाब से जो भी आपको नज़दीक लगे वो आप इसमें चेक कीजिए और इसके बाद उसे आप सेलेक्ट कीजिए। एग्जामिनेशन सेंटर सेलेक्ट करते ही कुछ इस प्रकार से ऑप्शन आपको दिखता है। नीचे आपको डिक्लेरेशन मिल जाता है। आपको इसे एक्सेप्ट करने के लिए यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है I have read declaration I agree, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपकी जो फॉर्म है वो सक्सेसफुल सबमिट हो जाती है। यहाँ पे आपको मैसेज भी मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है। एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट होने के बाद जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप डैशबोर्ड पे आएंगे। आप फॉर्म को प्रिंट करने के लिए यहाँ पे एप्लीकेशन स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे बटन मिलता है क्लिक here का, आपको इस पर क्लिक करके अपने एप्लीकेशन फॉर्म की प्रीवियस चेक कर सकते हैं या तो आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म की प्रिंट आउट ले सकते हैं। तो गैस किस प्रकार से आप इस आवेदन फॉर्म को सबमिट करेंगे हमने आपको सारा प्रोसेस इसमें बता दिया। I hope कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए।